Hi investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। इस एपिसोड में हम लोग देखेंगे बिरला सॉफ्ट के बारे में। तो पहले हम लोग देख लेते हैं कंपनी के थोड़े बहुत फंडामेंटल्स, फिर आते हैं चार्ट की तरफ और डिसाइड करते हैं कि फिलहाल अभी यहाँ पे कंपनी गिरी हुई है तो यहाँ पे हम लोग फिलहाल बाइंग करनी चाहिए कि नहीं, और गिर क्यों रही है इसके बारे में भी रीजन डिस्कस करेंगे हम लोग। तो मार्केट कैपिटलाइजेशन वाइज देखोगे तो कंपनी यहाँ पे 6000 करोड़ की है, 6900 या 7000 करोड़ की कह सकते हो। तो यहाँ पे एक मिड कैप रेंज की कंपनी है। स्टॉक की पी अगर इंडस्ट्री की पी से हम लोग देखा जाए, कंपेयर करें तो यहाँ पे देखोगे कि स्टॉक की पी काफ़ी कम है कंपेयर टू इंडस्ट्री की पी, तो एक हम लोग को फेयर वैल्यू पे मिल रही है। बुक वैल्यू करंट प्राइस में बहुत ज़्यादा यहाँ पे हम कंपेयर नहीं करेंगे क्योंकि एक आईटी कंपनी है और जैसा हम बोलते हैं कि आईटी कंपनीज में फिजिकल एसेट बहुत ज़्यादा नहीं होते, तो यहाँ पे बुक वैल्यू अपने आप थोड़ी सी कम होती है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी देखा जाए तो रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड तो ठीक है, but return on equity compare to, मतलब वैसे तो 15% एक आइडली हम अच्छी मानते हैं, बट यहाँ पे थोड़ा सा आईटी कंपनीज के अंदर आरओई ज़्यादा हो, मतलब 20-25% के आसपास, तो ज़्यादा बेटर होता है। और आईटी में एक मेजर यहाँ पे डिफरेंशियल फैक्टर ये होता है, कंपनी को आप अगर आपको उसको पीयर से मैच करना है तो उसके मार्जिन पे आप लोग एक बार ज़रूर नजर डालिए। अगर कंपनी के मार्जिन कम है तो मतलब यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि थोड़ा सा बाकी कंपनी से कम परफॉर्म करेगी। यहाँ पे मार्जिन ही एकमात्र ऐसा फैक्टर है जिससे आप लोग कंपेयर कर सकते हो, एक मतलब अच्छा फैक्टर है जिससे आप लोग इसके पीएस को कंपेयर कर सकते हो। तो अगर वैसे देखो तो मार्जिन यहाँ पे थर्टी, थर्टी फाइव परसेंट तक भी निकल जाती है आईटी में। और अभी फिलहाल जो मेजर फैक्टर है जो कंट्रीब्यूट कर रहा है इसके फॉल के अंदर, वो ये है कि कंपनी 80% जो अपना रेवेन्यू लेके आती है वो यूएसए से लेके आती है। और यूएसए में जैसे हम लोग को पता है वैसे भी अच्छे टाइम्स नहीं चल रहे हैं, खास करके यूएसए में कर तो रही वो तो ठीक है, लेकिन वहाँ पे बैंकिंग और फाइनेंशियल सेक्टर से यहाँ पे इनका 18% रेवेन्यू निकल के आता है, तो वो थोड़ा सा एक और प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम यहाँ पे इसलिए है क्योंकि इंटरेस्ट रेट्स बढ़े हुए हैं। जब इंटरेस्ट रेट्स बढ़े होते हैं तो बैंकिंग और फाइनेंशियल सेक्टर वैसे भी एक क्राइसिस के अंदर रहता है, तो वहाँ पे जब प्रॉब्लम होगी तो कंपनी की मार्जिन ऑटोमेटिकली थोड़ी सी और कम हो जाती है, क्योंकि उधर जो क्लाइंट्स हैं वो इतना पे करने के लिए उनके पास पैसा रहता ही नहीं है। तो जब ऐसी सिचुएशन आती है तो बहुत ज़्यादा नए क्लाइंट्स नहीं मिलते और जो सर्वाइविंग क्लाइंट्स होते हैं उनके पास पैसा कम होने के कारण कंपनी के अंदर थोड़ा सा मार्जिन कम हो जाता है। तो यहाँ पे फिलहाल देखा जाए तो मार्जिन के अंदर एक ड्रॉप भी आया है। यहाँ पे आओगे पी एंड एल पे तो आप लोग देख सकते हो कि मार्जिन यहाँ से 16% से ड्रॉप होकर फिलहाल अभी 11% के आसपास आया है। रेवेन्यू में बहुत बड़ा कोई खास जंप आया नहीं है, तो यहाँ पे मतलब ऑलमोस्ट फ्लैट है और मार्जिन कम होने के कारण यहाँ पे नेट प्रॉफिट ऑटोमेटिकली कम हो गया है। फिलहाल अभी एक चीज़ और, अगर मार्जिन से अगर आप लोग कंपेयर करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो कि लगातार margin thirty thirty one percent, twenty one percent, seventeen, forty three percent, ये पीबी फिनटेक को हटा दो यहाँ पे 18%, फिर 11%। तो यहाँ पे मीडियम भी देखा जाए तो वो भी 15% का है, तो थोड़ा सा यहाँ पे आप लोग देखो तो 11% थोड़ा सा कम होता है। और वैसे एक चीज़ अगर आप लोग को फ्रैंकली बताएं तो यहाँ पे एक चीज़ आप लोग नोटिस करना आईटी सेक्टर के अंदर कि जब नैस्डैक के अंदर अल्टीमेटली रैली आती है तो पूरे आईटी सेक्टर के अंदर रैली आती है, चाहे कंपनी घोड़ा हो चाहे गधा हो।
वैसे तो बिरला सॉफ्ट एक डिसेंट कंपनी है, बेकार कंपनी नहीं है, कंपनी ठीक काम कर रही है। लगातार इनके सेल्स में देखोगे तो जंप आ रहा है, प्रॉफिट में देखोगे तो थोड़ा सा कम यहाँ पे आप लोग कहोगे कि इंक्रीमेंट हुआ है, यहाँ पे ऑलमोस्ट सिर्फ 4 टाइम्स यहाँ पे इंक्रीमेंट हुआ है। दो हज़ार, अ, ग्यारह से लेकर ट्रेलिंग 12 में बात करें तो ट्रेलिंग 12 मंथ से पहले अगर देखोगे तो यहाँ पे, हाँ फिर भी अगर ट्रेलिंग 12 मंथ हटा भी दो फिर भी यहाँ पे देखोगे तो फोर, फोर टाइम से ज़्यादा जंप नहीं आया है। तो थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ जो है वो थोड़ी सी स्लो है, तो स्लो रेट होने के कारण यहाँ पे जो प्राइस इंक्रीमेंट होगी वो भी अकॉर्डिंगली थोड़ी सी स्लो होगी, बट कम नहीं है, यहाँ पे कंपनी लगातार ग्रो की जा रही है, तो वो भी इस फैक्टर को भी आप लोगों को लेना पड़ेगा कंसिडरेशन में। लेकिन अगर पहले से बाय करके रखे हो तो बेसिकली आप लोगों को बस इतनी चीज़ ट्रैक करनी है कि, अ, फेड्स के इंटरेस्ट रेट ड्रॉप कब हो रहे हैं। जैसे ही फ्रंट फेड, फेड के इंटरेस्ट रेट कटिंग स्टार्ट, स्टार्ट होगी वैसे ही आईटी कंपनी के अंदर आप लोग को रनअप दोबारा से स्टार्ट होते मिलेगा, क्योंकि इनका बिजनेस ऑटोमेटिकली जो प्रेशर में था वो नहीं रहेगा। क्योंकि लोग के अंदर वैसे भी एक डाउट बना रहता है कि यहाँ पे इनकी मार्जिन कम ना हो जाए, इनकी बिजनेस कम ना हो जाए, इनकी सेल्स कम ना हो जाए, तो वो सारे फैक्टर जो होंगे वो थोड़े से कहोगे कि एक तरह से दूर हो जाएंगे, तो वो थोड़ा सा रिलीफ मिलेगा। और तब वहाँ पे आप लोग देखोगे नैस्डैक के अंदर रैली आएगी, नैस्डैक के अंदर रैली आएगी तो इंडियन आईटी कंपनीज भी भागेंगे साथ साथ में। ये चीज़ आप लोग को ट्रैक करनी है। तो उसके अलावा और यहाँ पे कुछ ज़्यादा मतलब ऊपर नीचे देखने की जरूरत नहीं है, अगर पहले से बाय करके रखे हो आप लोग। अगर नहीं बाय करके रखा है तो इसके बिरला सॉफ्ट के अलावा और भी अच्छी कंपनीज मिल सकती है, बट बिरला सॉफ्ट के अंदर भी आप लोग रैली देखोगे इन जब यहाँ पे थोड़ा सा इंटरेस्ट रेट कटिंग होगी तो। यहाँ पे अभी फिलहाल पॉजिटिव साइड में देखा जाए तो यहाँ पे प्रमोटर्स की होल्डिंग 1% से बढ़ी है, बट उसके कॉन्ट्रेरी में एफ आई की होल्डिंग काफी हद तक कम हुई है, और उसके भी कॉन्ट्रेरी में यहाँ पे डी आई की होल्डिंग देखोगे तो काफी हद तक बढ़ी है। अल्टीमेटली पब्लिक की होल्डिंग देखोगे तो 3% से बढ़ी है, मतलब इंस्टीट्यूशंस और प्रमोटर्स मिलके 3% से अपनी होल्डिंग स्लिप की है। तो यहाँ पे कुछ बहुत ज्यादा मेजर फैक्टर चेंज वाला है नहीं। बेसिकली प्रमोटर, प्रमोटर्स की होल्डिंग 1% से बढ़ी है, एफ I D I की होल्डिंग 3% से कम हुई है। बहुत ज़्यादा मेजर फैक्टर नहीं है, तो यहाँ पे कह सकते हो कि शेयर होल्डिंग पैटर्न में कोई मेजर चेंजेस नहीं है। अब प्राइस की बात की जाए, प्राइस एक्शन की बात की जाए तो यहाँ पे फिलहाल देखा जाए तो इन वाले लेवल्स को ब्रेक करके कंपनी नीचे आ रही है। तो अभी देखो डाउन साइड अब यहाँ पे बहुत ज़्यादा मतलब पॉसिबल नहीं है। यहाँ से अगर मैक्सिमम आती है कंपनी तो आप लोग देखोगे 170 तक आ सकती है, 170 के नीचे यहाँ पे कंपनी और नीचे नहीं जानी चाहिए फिलहाल, क्योंकि स्टॉक की वैल्यूएशन भी हम लोग को अच्छी खासी मिल रही है। और यहाँ पे देखोगे तो फिलहाल यहाँ पे एक तरह से देखोगे तो 2018 का हाई भी है, तो वो भी थोड़ा सा यहाँ पे डिफेंड करेगा। यहाँ पे अभी फिलहाल के लिए देखा जाए तो यहाँ पे तो हम लोग बाय नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे नीचे ब्रीच कर गया है। तो अभी फिलहाल अगर नीचे आती है कंपनी तो डाउन साइड में आप लोग देखोगे कि यहाँ पे 212 वाले लेवल्स तक आ सकती है। उससे पहले भी पॉज दे सकती है। यहाँ पे इन वाले ये वाले लेवल्स पे देखोगे तो यहाँ भी एक छोटा सा सपोर्ट है और फिर यहाँ भी एक सपोर्ट है, तो ये वाला लेवल सपोर्ट की तरह काम करेंगे। बट ऑटोमेटिकली आप लोग देखोगे कि यहाँ पे एक बेस बनाना स्टार्ट कर देगी और जब बेस कंप्लीट हो जाएगा तब फिर वहां से हम लोग बाय कर सकते हैं। बेस से मेरा मतलब है कि यहाँ पे थोड़ा सा कंपनी थोड़ा सा कंसोलिडेट करे, यहाँ से रिजेक्शन ले और फिर जब इन वाले लेवल्स को ब्रेक करेगी 343 के लेवल के आसपास को, तब वहां से हम लोग बाय कर सकते हैं टेक्निकली। और बाकी अगर थोड़ा सा ट्रैक करते हो फंडामेंटली कंपनी वगैरह को, तो यहाँ पे आप लोगों को बस देखना है कि इंटरेस्ट रेट्स वगैरह कब यहाँ पे कटिंग हो रही है और सब नैस्डैक की रैली भी आप लोग देख सकते हो, नैस्डैक को भी फॉलो कर सकते हो। उसके बाद उसको देखते हुए यहाँ पे बॉटम भी आप लोग कैच कर सकते हो। आप ऑल्दो अपडेट आप लोग को ज़रूर करेंगे जब ऐसा सिनेरियो होगा। सारी आईटी कंपनीज उस केस में कवर करेंगे, कहाँ बाइंग करनी कहाँ नहीं करनी है। थोड़ा सा ज़्यादा काम होगा लेकिन करेंगे। फिलहाल अभी यहाँ पे थोड़ा सा बाइंग करना अवॉइड कर सकते हो। तो बाय करके रखा है तो कोई दिक्कत नहीं है, अभी खास करके आसपास ही खरीदा है तो क्वांटिटी थोड़ी सी कम कर सकते हो, लेकिन पूरी तरह से बेचने का कोई मतलब नहीं, क्योंकि आईटी कंपनी है, एक तरह से एवरग्रीन इंडस्ट्रीज है ये सब, तो ऑल दो भागेंगी। तो अभी इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। कुछ और प्रॉब्लम हो, कुछ और करी हो तो कमेंट सेक्शन में आप लोग हमसे पूछ सकते हो, और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.